सो Namaskar dosto, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, यदि आपके mobile में आपको स्लो परफॉर्मेंस मिल रही है, मतलब कि आप कोई app यूज करते हैं तो वहाँ पर आप अपने mobile की speed बढ़ाना चाहते हो कि आपके mobile में बहुत ही fast तरीके से सभी app वर्क करे। यदि आप कोई गेम खेल रहे हो तो उसमें कोई लैगिंग का या hanging की कोई प्रॉब्लम का जो आपको सामना करना पड़ता है वो आपको सामना ना करना पड़े। मतलब कि कुल मिलाकर आप अपने mobile की जो speed है, जो उसकी कार्य करने की speed है आपके mobile की, उसको आप इंक्रीज करना चाहते हो, जिससे कि आप जब भी कोई काम करें अपने mobile में तो वहाँ पर आपको लैग या फिर hanging जैसी प्रॉब्लम का जो है सोल्यूशन मिल जाए। ओके, तो आप अपने mobile की speed को कैसे बढ़ाएंगे उसके लिए ही मैंने ये वीडियो बनाई है। वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यदि आप अपने mobile की speed को इंक्रीज करना चाहते हो बहुत ही ज़्यादा, तो इसके लिए आपको अपने mobile के अंदर पांच सेटिंग करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको अपने mobile के अंदर पांच सेटिंग करनी होगी। और दोस्तों यकीन मानना, यदि आप ये पांच सेटिंग कर लेते हो तो आज के बाद आपके mobile में जो speed होगी आपको वो डबल से भी ज़्यादा मिलने वाली है। और आपके mobile की जो hanging की वाली प्रॉब्लम है वो भी आपकी दूर हो जाएगी। और यदि आप कोई गेम प्ले करेंगे ना तो गेम भी बहुत ही स्मूथली आपका आपके mobile में प्ले होगा। तो ये पांच ट्रिक कौन सा है, थोड़ा ध्यान से समझना, एक एक ट्रिक को ध्यान से देखना। तो पहली ट्रिक के बारे में जानते हैं दोस्तों। सबसे पहली ट्रिक क्या है, सबसे पहले आपको क्या काम करना है, अपने mobile में पहले सेटिंग करनी है, पांच सेटिंग करनी है। पहले सेटिंग के बारे में जानिए। सबसे पहले आप अपने mobile की सेटिंग में चले जाएंगे। पहले सेटिंग को करने के लिए यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों आपके mobile में। ओके, जैसे कि मेरे mobile में डिवाइस केयर के नाम से है, आपके mobile में हो सकता है बैटरी एंड डिवाइस केयर के नाम से हो, आपके mobile में हो सकता है phone मैनेजर की एक अलग से एप्लीकेशन हो, वो वो भी इसी का काम करेगी। कुल मिलाकर आपको अपने mobile की इस वाले स्क्रीन पर आ जाना है जहां से आप अपने mobile को बूस्ट करते हो। ओके, यहां पर आपको क्या काम करना है, एक सेटिंग करनी है। वो सेटिंग क्या है, उसके लिए आप यहाँ पर ऊपर की साइड थ्री डॉट पर जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस का। एडवांस वाले सेटिंग में जाएंगे। एडवांस सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑटो ऑप्टिमाइजेशन का। जैसे मैंने इसको ऑन किया हुआ है, आप इसको ऑन करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर मिलेगा ऑटो रिस्टार्ट का, इसको आप ऑन करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर आपको क्या काम करना है, ऑटो रिस्टार्ट वाले पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ओके, यहाँ पर आपको एक दिन सिलेक्ट करना है, जैसे मैंने फ्राइडे किया हुआ है, और यहाँ पर टाइम सेट करना है सुबह के तीन बजे का। तो उस टाइम पे क्या होगा, आपका mobile अपने आप ही स्विच ऑफ होकर ऑन होगा और जो ऑटो ऑप्टिमाइजेशन है यह सेटिंग वर्क करेगी, आपका mobile अपने आप ही ऑप्टिमाइज हो जाएगा। इससे क्या होगा दोस्तों, बहुत सारे ऐसे बग्स होंगे जो कि आपका mobile खुद ही क्लियर करता रहेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। आप इसको डेली वाइज भी कर सकते हो। ऑटो रिस्टार्ट वाले सेटिंग में जाके यहाँ पर जैसे ये फ्राइडे है, ट्यूजडे भी कर लेंगे, वेनसडे, ओके, यहाँ पर संडे, तो एक एक करके क्लिक कर सकते हो, सभी गोल हो जाएंगे इस तरीके से। तो आप इसको हर दिन भी कर सकते हो, या फिर मैं दोस्तों कहूँगा आपको एटलीस्ट आप तीन दिन यहाँ पर ज़रूर से सिलेक्ट रखना अपने, जिससे कि आपका mobile अपने आप ही ऑप्टिमाइज हो, जिस हिसाब से उसको चाहिए आपके mobile की सेटिंग वो खुद ही उसको अपने आप ही ऑप्टिमाइज करके ठीक कर ले। तो पहले सेटिंग तो आपको ये करनी है अपने mobile में, जो कि आपका mobile ऑटोमेटिकली आपके mobile को बूस्ट करता है, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ती है यदि आप ये सेटिंग कर लेते हो। इसके बाद दोस्तों अब आपको दूसरे नंबर की सेटिंग करनी है। दूसरे नंबर में दोस्तों ये सेटिंग नहीं है, एक ये ट्रिक है जिसको आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों जब आप अपने mobile में कोई गेम खेलते हो या फिर कोई एक ऐसी एप्लीकेशन है जैसे पेटीएम, यदि आप अपने mobile में यूज करते हैं, जब आप उसको यूज करते हैं हो सकता है आपका mobile उसका जो लोड है वो नहीं झेल रहा है और वहाँ पर पेटीएम चलाते समय आपका mobile हैंग कर रहा है या स्लो परफॉर्मेंस मिल रही है आपको उस app में। तो पर्टिकुलर किसी भी एक app में या फिर जो जो app चाहेंगे आप उसमें, तो आप तीन या चार app यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे जिसमें आप बहुत ज़्यादा speed चाहते हो, आपका mobile पूरी ताकत झोंक दे speed से कि वो app आपकी हैंग ना हो जब आप उन app को यूज करें। तो उसके लिए आप क्या काम करेंगे, एक ट्रिक लगा लेंगे अपने mobile में। ये तो आपको करना ही करना है। और दोस्तों इसके बाद जो तीन सेटिंग है उसको भी ध्यान से देखना, उसको जरूर करना अपने mobile में। ओके, ये दूसरी ट्रिक है। यहाँ पर आप प्ले स्टोर में जाएंगे दूसरी ट्रिक के लिए। ये एक एप्लीकेशन है एडवांस गेम बूस्टर, इसका नाम ही गेम बूस्टर है, अदरवाइज आप इससे कोई भी एप्लीकेशन को बूस्ट कर सकते हो। इस तरीके से ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको करना है ओके। सबसे पहले इसको अलाउ करेंगे। यहाँ पर अलाउ करने के बाद ऊपर से यहाँ से इसको ऑन कर देंगे। इसको ऑन जैसे आप करेंगे, यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेंगे, यहाँ से इसको अलाउ करेंगे, यहाँ से इसको ऑन करेंगे, बैक चले जाएंगे। इसके बाद बैक, अब यहाँ पर करेंगे ओके। इसके बाद यहाँ पर परमिशन देंगे, इसके बाद बैक। अब ये सेट हो चुकी है, यहाँ से आप इसको ऑन कर देंगे, ये ऑन हो चुकी है। अब आपको क्या काम करना है, यहाँ पर प्लस का निशान मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके mobile की जितनी भी सभी app है जो भी आप यूज करते हैं वो सभी आ जाएगी। जैसे मैं चाहता हूँ किसी गेम में तो आप गेम सेलेक्ट करेंगे। मैं चाहता हूँ जब मैं भीम app यूज करूँ तो भीम app जो है हैंग ना करे, जिससे जो मेरी पेमेंट है वो सक्सेसफुली चले जाए। ओके, तो यहाँ पर मैंने भीम app पर टिक कर लिया। ऐसे ही आप तीन या चार ही app सेलेक्ट करेंगे जिससे आपके mobile पर ज़्यादा जो है लोड ना पड़े। ओके, और परफॉर्मेंस जो है उसकी इंक्रीज हो जाए। तो आप यहाँ पर कोई गेम भी सिलेक्ट कर सकते हो जो आपका गेम होगा। ओके, इसके बाद अब बैक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर बूस्ट का ऑप्शन होगा, इस पर बूस्ट पर क्लिक करेंगे। अब ये जो आपने app सेलेक्ट की थी, ओके, आपका डिवाइस बूस्ट हो चुका है। ओके, अब यहाँ पर आप क्या काम करेंगे, बैक आ जाएंगे। अब जब भी आप जो है ये एप्लीकेशन यूज करेंगे उसमें आपको बहुत ही अच्छी speed जो है मिलेगी। जो भी आपके mobile की परफॉर्मेंस है वो पूरी ताकत इस एप्लीकेशन को जो है चलाने में लगाएगा। ओके, तो है ना बहुत ही कमाल की ट्रिक। अब दोस्तों आपको करनी है तीसरे नंबर की सेटिंग अपने mobile के अंदर। तीसरे नंबर में दोस्तों आपको क्या करना है, थोड़ा ध्यान से देख रहा। तीसरे, तीसरे नंबर में दोस्तों आपको अपने mobile में एक सेटिंग करनी है। सेटिंग क्या है, आपको दोस्तों जाना है अपने mobile के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है थ्री डॉट पर।
थ्री डॉट पर जाने के बाद जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों ऑटो अपडेट app का। इसको आप do not auto update app पर टिक कर देंगे। बस आपको इतना ही काम करना है। इससे आपके बैकग्राउंड के जो बहुत सारे प्रोसेस है वो रुक जाएंगे, एप्लीकेशन ऑटो अपडेट नहीं होगी, आपकी जो रैम है वो नहीं भरेगी, आपके जो mobile की परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज होगी। ओके, तीसरे नंबर पर आपको ये सेटिंग करनी ही करनी है। अब चार नंबर पर दोस्तों आपको क्या सेटिंग करनी है, थोड़ा ध्यान से देखना। चार नंबर की सेटिंग के लिए सबसे पहले आप अपने mobile की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे जाएंगे अबाउट Phone सेटिंग में। अबाउट Phone सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन का, इस पे जाएंगे। यहाँ पर बिल्ड नंबर मिलेगा, बिल्ड नंबर पर सात बार क्लिक कर लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। यहाँ से अब आपके mobile में एक नई सेटिंग ओपन हो जाती है, डेवलपर ऑप्शन। इसका सभी लोगों को पता है, फिर भी सोचा मैंने चलिए आपको बता देता हूँ। इसके बाद बैक जाएंगे, डेवलपर ऑप्शन वाले सेटिंग में जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद सबसे पहले आप इसको यहाँ से ऑन करेंगे। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्या काम करना है, एक सेटिंग करनी है। वो सेटिंग कौन सी है दोस्तों, यहाँ पर आप नीचे चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, यहाँ पर नीचे थोड़ा नीचे जाएंगे, चलते जाएंगे। यहाँ पर जैसे आप चलते जाएंगे नीचे चलते जाएंगे, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी window animation scale, transition animation scale, animated duration scale. ये तीन स्केल है, इन तीनों स्केल्स को आपको बंद करना है। बंद कैसे करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे ऑफ, फिर सेकंड वाली स्केल पे क्लिक करेंगे ऑफ, अब थर्ड वाली स्केल पे क्लिक करेंगे ऑफ। इन तीनों स्केल्स को आपने बंद कर देना है। इसके बाद आपके mobile की जो speed होगी वो बहुत ज़्यादा दोस्तों बूस्ट हो जाएगी। ओके, जो उसके एनिमेशन है वो बंद हो जाएंगे और परफॉर्मेंस आपको पहले दो सेटिंग से मिलने वाली है। ओके, अब पूरी तरीके से आपका mobile बूस्ट हो चुका होगा। अब दोस्तों पाँच नंबर की सेटिंग में आपको क्या करना है, थोड़ा ध्यान से देखना। पाँच नंबर की सेटिंग में फिर आपको वापस से डेवलपर ऑप्शन में जाना है अपने, जो आपने डेवलपर ऑप्शन ऑन किया। डेवलपर ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग और करनी है। यहाँ पर आप थोड़ा नीचे चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, नीचे जाएंगे। ये सेटिंग थोड़ा आपको नीचे जाकर मिलेगी। अभी आपको सेटिंग का नाम भी बताऊंगा, पहले नीचे चले जाते हैं। ओके, चले जाना है, चले जाना है नीचे। यहाँ पर जाने के बाद नीचे आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। अब जैसे कि आप देख सकते हो मैंने इसको दो पर रखा हुआ है, at most, at most two process. Okay, तो यदि आपके mobile की रैम बहुत कम है, दो या चार ही एम बी रैम है, जी बी रैम है, ओके, तो आप इसको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर रखें। और यदि आपके mobile की रैम आपको लगता है अच्छी खासी है तो आप इसको दो बैकग्राउंड पर रखें, ओके, एटमोस्ट टू प्रोसेस पर रखें। इससे दोस्तों आपके mobile की जो speed होगी, यकीन मानना बहुत ही ज़्यादा बूस्ट हो जाएगी। आप बस ये पांचों के पांचों ट्रिक एक बार अपने mobile में यूज करके देखें। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कुछ ना सीखने को मिला होगा तो वीडियो को एक तरह से लाइक करना। तो ये था इस वीडियो में। सो Namaskar dosto, आपका दिन शुभ हो।